स्वागत है आपका अपने चैनल hindi gk tricks पर। तो आज के इस वीडियो से हम एक नई सीरीज शुरू करेंगे, यानी सभी रोगों को हम जानेंगे, उनके लक्षण क्या होते हैं, उपचार क्या होता है, किस कारण ये फैलता है। तो इसमें सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे आंत्र ज्वर को, जिसे टाइफाइड भी कहते हैं। इससे जुड़े सभी क्वेश्चंस को, सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को हम जानेंगे जो भी एग्जाम में आपसे पूछे जा सकते हैं। तो चलिए करते हैं शुरू। आंत्र ज्वर यानी टाइफाइड, यह सालमोनेला टाइफोसा नामक जीवाणु से फैलता है। वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट, आपको ध्यान रखना है, Salmonella typhosa. Question direct exam में पूछा जाता है कि आंत्र ज्वर आ जाए या टाइफाइड आ जाए, किसके कारण या किस जीवाणु से फैलता है? तो सालमोनेला टाइफोसा। इसे क्या है, आंत्र का बुखार यानी आंत का बुखार भी कहा जाता है। आंत्रज्वर यानी आंत का बुखार के नाम से भी इसे जाना जाता है। इस रोग में प्लीहा और आंत्र योजनी जो ग्रंथियां होती हैं क्या होती हैं, बढ़ जाती हैं, यानी जो नॉर्मल इनकी साइज होती है उससे ज़्यादा क्या ज़्यादा हो जाती है, मतलब कि बढ़ जाती हैं प्लीहा और आंत्र योजनी। तो क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि आंत्र ज्वर में या टाइफाइड में कौन सी ग्रंथियां बढ़ जाती हैं, तो प्लीहा और आंत्र योजनी। यह रोग गंदगी से फैलता है, यानी पानी की गंदगी से जो है ये रोग फैलता है। तो क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा निम्नलिखित में से कौन सा रोग पानी की गंदगी से फैलता है, तो आपको टिक कर देना है आंत्र ज्वर यानी कि टाइफाइड। इस रोगी के जो लक्षण होते हैं, इस रोग के तेज बुखार रहता है और सिर दर्द भी बना रहता है, यानी बुखार के साथ साथ सर दर्द भी इसमें बना रहता है। रोगी को इससे बचाव के लिए मल मूत्र वाले स्थानों से जो है यानी टॉयलेट वगैरह से दूर रहना चाहिए। भोजन को मक्खियों से बचाना चाहिए और इसकी चिकित्सा के लिए very very most important chloromycetin नामक औषधि का प्रयोग किया जाता है। क्लोरोमाइसिटिन क्वेश्चन डायरेक्ट एग्जाम में पूछा जाता है कि टाइफाइड या आंत्र ज्वर के रोगों को कौन सी औषधि दी जाती है, तो क्लोरोमाइसिटिन। तो आपको ये ध्यान रखना है। और दूसरी बात आपको ये ध्यान रखना है कि किस जीवाणु से फैलता है, ये दोनों चीज़ें काफ़ी इसमें इंपॉर्टेंट है। तो सालमोनेला टाइफोसा नामक जीवाणु से ये फैलता है। तीसरी बात आपको ये ध्यान रखनी है कि इसमें कौन कौन सी ग्रंथियाँ बढ़ जाती हैं, तो प्लीहा और आंत्र योजनी ग्रंथियाँ इससे बढ़ जाती हैं। इसे आंत का बुखार का यानी कि इसका दूसरा नाम आप इसे आंत का बुखार, आंत्र ज्वर या टाइफाइड भी कह सकते हैं। पानी की गंदगी से ये रोग फैलता है। तो यही कुछ था जो एग्जाम में यहाँ से पूछा जा सकता है। तीन से चार क्वेश्चन इससे बन सकते हैं और बनते भी हैं एग्जाम में। तो इसी तरह से सारे रोगों को हम डिस्कस करेंगे। तो बने रहिए चैनल के साथ, सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।